हलो दोस्तों स्मार्ट हेल्प में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं एक फेक यानि की डुब्लिकेट एसेंबल आप बोल सकते हैं उसमें और ओरिजनल में क्या डिफरेंस है आप कैसे पैचान सकते हैं कि ओरिजनल सोनी की LED कौन स है इन दोनों के अंदर करने वाले हैं कंपेरिजम दोनों की क्लेरिटी में कितने पोर्ट आपको मिलते हैं और डुब्लिकेट में कौन-कौन से आपको पोर्ट मिलेंगे क्वालिटी कैसे मिलेगी बॉडि की क्वालिटी कैसे है और कितने आपको वारंटी मिलती है क्या आप तो बार बार बोलने किया जबरता आप इस सब्सक्राइब कर दें और पास में तरहें कि प्रेस कर दें जिसने की फीचर में आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन टाइब पर मिलता है और आप हमारी वीडियो देख पाएंगे सबसे पहले तो चलिए गरते हैं वीडियो के साथ कमपैरिजम किया था पर आज की वीडियो में करने वाला हूं सोनी के साथ कमपैरिजम आपको बताऊंगा कि वास्तम में लोगों भी-लोग कैसे लगा कर आपको वहां पर बेवभुफूप बनाते हैं उसी को इस वीडियो के और एक्सपोजज करने वाला हूं जो सब की स्क्रीन जीवीं से भी यहाँ पर बाकल को अमिन दिखा दीके समय Being वह भी आप नहीं निकाल पाएंगे आपको ऐसा लगे लगेगा कि ऑरिजनल ही यह वाक्स से इतना पता नहीं लगा सकते कि ऑरिजनल हका नहीं है क्योंकि आज गलते बॉक्स भी सोनी से पूरे मैच हो जाते हैं और अंदल से जो माल निकलता है वो होता है प्योर डुप्लिकेट यह तह है नॉर्मल सा बॉक्स जिसके बारे में आपको थोड़ी सी मैंने इन्फोरमिशन दी है अब मैं आपको बताता हूँ रियल पीस के बारे में जो की है LED TV सबसे बिल आपको बताता हूँ इस सोनी की LED को इसके बारे मैंने अल्रेडी अन्बॉक्सिंग और रिव्यू का वीडियो बना के रखा हुआ हमारी चैनल पर जो की पिछला वीडियो था आप जाकर हमारी चैनल पर चेक आउट कर सकते हैं और आप पता लगा सकते हैं कि भाई LED की क्लेरेटी कैसी है और कैसा उसका रेजूलेशन है यह जो LED में निकाल रहा हूँ यह सोनी की 100 परसेंट जैन वन LED है और जो दूसरी LED है वह है एसेंबल्ड उसके बारे में आपको बता दिता हूँ आप देख सकते हैं यह है एक एसेंबल LED TV यह हैं और यह हैं सोनी की दोनों की जो डिफ्रेंस है बEuडी में बहुत जादा डिफ्रेंस है सबसे पहली चीजस ता आप देख सकते हैं मैं थोड़ा सा उस से रहा जाता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कि वास्तम में क्या डिफ्रेंस है दोनों के अंदर सबसे पहले ता आप इस LED में देख सकते हैं, इसकी जो बॉड़ी की जो क्वालिटी है आपको यहां पर दिख रहे होगी कि बॉड़ी की क्वालिटी कैसी है, एक जो रियल LED होती है, उसकी जो क्वालिटी होती है, आप यहां पर देख सकते हैं, बहुत शानदार क्वालिटी है, यहां पर आपको इसका रेटिन मिलेगी वैसे star rating वाला sticker आपको उस पर भी मिल जाएगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि इसी पर मिलेगा, company वाले जो मतलब fake बनाने वाले कुछ भी fake बना सकते हैं, सबसे बड़ी चीज है यह sticker, आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो sticker लगा हुआ है, sony का gen 1 sticker है, इसके उपर barcoding की गई ह और कब बनी हुई है, इसका model number, serial number, पूरा की पूरा यहाँ पर mention किया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका आप online भी search कर सकते हैं, वैसे quality आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत ही शांदार है, एक branded की quality में, और एक duplicate LED की quality में बहुत ज्यादा difference होता है, और जो result ह सकते हैं, तो बहुत ही ज्यादा difference में लेक आप मिलेगा, और यहाँपर आप देख सकते हैं यह एक assembled LED की पीछे मेंने stand लगाए, और पीछी के तरब आपको यहाँ पर sticker आपको देखने को मिलेगा, आपको है, यहाँ पर देख रा होगा, यह लाइटिंग छोड़ी सभी सल हैं तो थोड़ा समझने आपको या पर नहीं आएगा आप में सब्क्राइग देख सकते हैं है यह शोगेज़ाकरद में देखिए लिखी वह सब्काइश निहां पर नहीं दिखेंगे तो प्रेज तके ओसेучद में बगई पुराप मजनी आएगा वाला इसल उसे पाफ बबादी को से यहांगा है तो ख़का मैं इस पर गोलिकित जिकाटों ? अब मैं आपको बताता हूं इनको आं काड़ असल पर को पयांते हैं यह सोनी की आधियालेंस को बिवैंने की छह बालता है आप नहीं निकाल सकते और अब मैं इसको ओन करूंगा सोनी को और साथ ही साथ यह एस्सेंबल है इसको भी मैं यहाँ पर ओन करूंगा और आप देख सकते हैं दोनों ही LED यहां पर मैंने फिलाल तो ISO यहां पर बड़ा के रखा हुआ है डिस्पले का यहां पर मैं थोड़ा सा इसको कम कर देता हूं इसके बद आपको पूरी तरीके से समझ भाएगा पूरा आप साफ आपको यहां पर रज़र आजएगी कि वास्त की बात करें तो बहुत ज़्यादा फरक है सोनी की LED यहां पर आपको यहां पर मिलने वाली है 22,000 से लेकर 23,000 तक और SML LED आपको यहां पर मिल जाएगी 9,000 तक एक स्मार्ट LED की बात कर रहा हूं जो नॉर्मल LED है वो आपको यहां पर 7,000 में आपको मिल जाएगा यानि कि ती यहां पर 2 साल के दिदेगा और कोई आपको यहां पर 4 वारंटी नहीं देगा इसा फ़ीला यहां जाप कशल की एक सम्डील बर्यंदे मीलेगी तो आप यहां पर नॉजड़ी आप समझे आपको काशुकरा परशेज करने चाहिए आपके पास कितना बजट है उसके हिसाब से पेज़ कीदें विए नहीं बोला हुआ कि SMB विकार है और नहीं बोला है कि आपको ब्रेंड ही परचेज करने चाहिए आप के बज़ट के हिसाब से आपके पास कितने पैसे हैं और आप कितने पैसे खार्च कर सकते हैं उसके उपर यह डिपेंड करता है कि आपको कौन सी LED पर्चेज करने चाहिए आई थिंक दोनों ही बेटर है जैसा आपका बजट वैसी ब्रेंड वैसी कॉलिटी वैसी LED आपको क्या पर्चेज करना है आपको सोचना है मैंने वीडियो बना दिया और मेरे बोलने पर ना ता आप पर्चेज करने वाले हैं और ना ही पर्चेज करेंगे जो आपको पर्चेज करना है वह आपको पर्चेज करना ही है तो आप सोचिए आपको कौन सा बेटर लग रहा है अगर जो अच्छा लगे आप पर्चेज कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छे लेगे लिडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें शेयर तो ज्यादा ज्यादा करें कि लोगों को बेवकूप बना रहे हैं मैं यह नहीं बोल रह हुआ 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 है हुआ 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 ह